तो दोस्तों, आज की इस video में हम आपको बताएंगे कि pie chart और line chart क्या होता है एक्सेल में, किस प्रकार से आप उसको बना सकते हैं और और भी कुछ इसके अंदर ऑप्शंस होते हैं जिसके बारे में हम इसी video में जानेंगे। video में अंत तक बने रहिएगा। Jai hind dosto, मेरा नाम है निर्भय। प्लीज video लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और नए हो तो प्लीज फैमिली से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जल्दी से हम video को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि यहाँ पर मेरे पास कुछ डाटा है, स्टूडेंट्स का नेम है, कुछ सब्जेक्ट है जैसे कि English, math, science and computer, और उनका कुछ टोटल मेरे पास यहाँ पर लिखा हुआ है। अगर मुझे pie chart बनाना है जिसमें मैं चाहता हूं कि स्टूडेंट का नाम हो और साथ में टोटल मार्क्स के हिसाब से उसमें pie chart बना हुआ आए। सो करना क्या है, सबसे पहले आप नेम अगर चाह रहे हैं तो नेम की पूरे कॉलम को आप इस प्रकार से सिलेक्ट कर लीजिए, देन कंट्रोल को होल्ड कीजिए और टोटल बारी पूरी के पूरे कॉलम को इस प्रकार से सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद आपको इंसर्ट पर जाना है और इंसर्ट पर जाने के बाद यहां पर आपको एक चार्ट का यहां पर एक रिबन मिलेगा और चार्ट में यहां पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। सो यहां पर आपको line chart मिलेगा, इंसर्ट line chart, यहां पर आपको सर्कल चार्ट मिलेगा इस प्रकार से। तो अगर हम line chart पर क्लिक करते हैं तो कुछ इस प्रकार से आपको line chart यहां पर इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। इसके साइज को थोड़ा सा बाद में एडजस्ट कर लेंगे और इसको यहां पर हम राइट में इस प्रकार से शिफ्ट कर देते हैं। सो यहां पर आपका ये line chart यहां पर आपको देखने को मिलेगा और यहां पर अगर आप चाहते हैं कि ये चार्ट थोड़ा डिजाइन हो तो आपको यहां पर चार्ट डिजाइन का एक ऑप्शन मिलेगा और यहां पर मोर और जितने भी आपके चार्ट्स हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। जो भी आपको अच्छा लगे उस पर आप सिलेक्ट कर दीजिएगा इस प्रकार से। डिजाइन सिलेक्ट करने के बाद करना क्या है, आपको प्लस पर क्लिक करना है। देन यहां पर आपको डाटा लेबल्स के नाम से एक ऑप्शन मिलेगा और बहुत सारे और भी ऑप्शंस हैं, सो इनको भी आप चूज कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि जितने भी मार्क्स जिस स्टूडेंट के हैं वो आपके ग्राफ में नंबर के साथ डिनोट होगा। जैसे कि शिवम है, शिवम के 201 मार्क्स है, इस प्रकार से ही दिखाएगा। तो इस प्रकार से आप line chart को बना सकते हैं। लेकिन अगर हम pie chart की बात करते हैं, इस पर हम क्लिक करके इसको डिलीट कर देते हैं। अगर हम pie chart को क्रिएट करना चाहते हैं तो वही स्टेप को हमें दोबारा रिपीट करना होगा। सो इस पूरे के पूरे कॉलम को आप सिलेक्ट कर लीजिए, कंट्रोल को होल्ड कीजिए, टोटल का भी कॉलम जितना है उसको आप सिलेक्ट कर दीजिए। देन आप इंसर्ट पर जाइए और यहां पर आपको ये सर्कल वाला जो चार्ट है वो आपको देखने को मिलेगा। यहां पर आपको 2D पाई चाहिए तो आप उसे ले सकते हैं, या फिर आपको 3D पाई चाहिए वो भी आप ले सकते हैं, या फिर आप डोनट की आप शेप में भी ले सकते हैं। सो मैं 3D पाई पर ले लेता हूं इस प्रकार से। तो 3D पाई लेने के बाद यहां पर आपको इस पर फिर से क्लिक करना है, यहां पर प्लस पर जाइए, यहां पर भी आपको डाटा लेबल्स का एक ऑप्शन मिलेगा। यहां पर भी आप अपने मार्क्स को लेबल्स के जरिए देख सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार से आप अपने एक्सेल में चार्ट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। और भी कई प्रकार के चार्ट्स होते हैं, उनको भी आप अपने जहां भी आपको जरूरत हो वहां इस्तेमाल कर सकते हैं। video पसंद है तो प्लीज video लाइक और शेयर कर दीजिएगा और नए हो और ऐसी वीडियो चाहते हो सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। अगली धमाकेदार video में हम आपसे फिर से मिलते हैं। video देखने के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, Jai hind.